गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमारे आज के क्लास में हम लोग मे, जो कि एक तरह का मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, उसके यूजेस के बारे में जानेंगे। तो मे का यूज़ जो है वह परमिशन, इजाज़त मांगने या इजाज़त देने के लिए इस्तेमाल होता है। पॉसिबिलिटी, संभावना, मतलब कोई चीज़ हो भी सकता है नहीं भी। प्रेयर, प्रार्थना, ब्लेसिंग, आशीर्वाद देना, कर्सिंग, किसी को अभिशाप देना, रीज़न, कारण और स्पेक्यूलेट पास्ट इवेंट, मतलब अतीत में हुई किसी बात की कल्पना करना। तो एक एक करके हम के सारे यूजेस के बारे में जानेंगे। तो पहला यूज़ है हमारा मे का परमिशन के लिए। जैसे अगर मैं बोलता हूँ you may go now, तुम जा सकते हो, तो यह एक तरह का परमिशन है। इसे हम ऐसे ही बोल सकते हैं कि you are allowed to go now, तुम्हें जाने की इजाज़त है। तो यहाँ पे मे का इस्तेमाल किसके इक्विवेलेंट हो रहा है, किसके बराबर हो रहा है, तो अलाउ का। मे का यूज़ जो है वह फॉर्मल मैनर में अपने से बड़े किसी अथॉरिटी वाले पर्सन के लिए होता है। वही अगर हम you may go now के जगह अगर हम बोलते हैं you can go now, तो इसका मतलब भी इजाज़त मांगने के लिए होता है, लेकिन यह जो है वह इनफॉर्मल मैनर में किया जाता है। मतलब हम जो है यह अपने किसी फ्रेंड्स या रिलेटिव्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पे कैन का, तो यहाँ पे जो है वह हम थोड़े रूड बिहेवियर के साथ भी किसी के साथ परमिशन मांगने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ऐसा सिचुएशन मे के साथ नहीं है। Next, you may start the work, तुम काम शुरू कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है वह किसी तरीके का परमिशन दिया गया है और रिस्पेक्टफुल मैनर में परमिशन दिया जा रहा है। वही अगर हम बोलते हैं you can start the work, तुम काम कर सकते हो, तो यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं रिस्पेक्ट का सेंस नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग किसी भी पर्सन जो कि हमारा फ्रेंड या रिलेटिव है उससे इस बारे में बात कर रहे हैं।
वही हो गया हमारा मे का इस्तेमाल फॉर्मल मैनर में और कैन का इस्तेमाल इनफॉर्मल मैनर में। फॉर्मल हो गया हमारे से हायर अथॉरिटी वाले पर्सन जिससे हम रिस्पेक्टफुल मैनर में बात करते हैं, वही कैन हो गया किसी भी तरह के हमारे फ्रेंड्स या रिलेटिव। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कैन में हम जो है वो रिस्पेक्ट का सेंस लेंगे ही लेंगे। फिर यहाँ पे वही बात हो जा रहा है कि मे जो है यहाँ पे अगर हम परमिशन के लिए इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ मे का इस्तेमाल जो है वो किसके बराबर हो सकता है, अलाउड टू। तो you may start the work के लिए हम क्या बोल सकते हैं, you are allowed to start the work. तो यहाँ पे क्या हो गया, परमिशन देने के लिए जो है वह मे का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब हम आते हैं परमिशन मांगने के लिए। तो परमिशन मांगने के लिए हम लोग बोल सकते हैं जैसे may I come in sir, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ सर। तो यह जो है यह जनरल स्टेटमेंट देखा जाता है और हम जो है इसका इस्तेमाल अपने स्कूल्स या कॉलेजेस में करते हैं अपने से हायर अथॉरिटी वाले पर्सन के लिए। लेकिन अगर हम बोलते हैं can I come in sir, तो यहाँ पे जो है वो कोई पर्सन जो है उससे हम लोग बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली है या फिर हमारे फ्रेंड्स या रिलेटिव्स है, तो वहाँ पे हम लोग जो है वह कैन का इस्तेमाल करते हैं। तो मे का इस्तेमाल जो है परमिशन मांगने या देने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा मे का इस्तेमाल पॉसिबिलिटी संभावना बताने के लिए। जैसे अगर बोला जाता है इट मे रेन टुडे, आज बारिश हो सकती है, तो यहाँ पे हो सकता है कोई व्यक्ति उठा हो और वह सुबह के एटमॉस्फेयर वातावरण को देख के यह अंदाज़ा लगा रहा हो कि बारिश हो सकती है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी संभावना जो है वह कम है। अगर इसके जगह हम बोलते हैं इट माइट रेन टुडे, आज वर्षा हो सकती है, तो यहाँ पे बारिश होने की संभावना थोड़ा ज़्यादा हो जाती है। ऐसा हो सकता है कि आसमान में बादल छाया हुआ हो, तो यहाँ पे माइट का इस्तेमाल किया गया है। लेकिन अगर हम बोलते हैं इट मस्ट रेन टुडे, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी जो है संभावना वो हंड्रेड परसेंट हो सकती है, क्योंकि ऐसा सिचुएशन में अगर कोई व्यक्ति हो रहा आज वर्षा अवश्य होगी, तो वह देख रहा होगा कि बादल भी घेरे हुए और थोड़ा बहुत पानी की बूंदें भी गिर रही है। तो अगर हम जो है वह मे का पॉसिबिलिटी में यूज़ करते हैं तो यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी चांसेस होते हैं, वही माइट का यूज़ कर रहे हैं तो चांसेस बढ़ जाता है और किसी भी चीज़ की होने की पॉसिबिलिटी हंड्रेड परसेंट हो जाती है तो हम वहाँ पे मस्ट का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देखते हैं, ही मे बी here, वह यहाँ हो सकता है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी कम है। अगर पॉसिबिलिटी बढ़ाना है तो हम लोग क्या बोलेंगे, ही माइट बी here. और अगर हम किसी भी चीज़ के बारे में बोल रहे हैं कि यह हंड्रेड परसेंट होगा तो हम क्या बोल सकते हैं, ही मस्ट बी here. अब हम मे का इस्तेमाल प्रेयर, आशीर्वाद, ब्लेसिंग, आशीर्वाद, प्रेयर, प्रार्थना और कर्स किसी को अभिश्राप देने के लिए इस्तेमाल करेंगे। जैसे अगर हम बोलते हैं may God keep everyone happy, भगवान जो है वह सबको खुश रखे, तो यहाँ पे किसी भी तरह का प्रेयर, प्रार्थना की जा रही है। वहीं दूसरी ओर अगर हम बोलते हैं मे you live long, भगवान करे तुम बहुत लंबी उम्र जियो, तो यहाँ पे ब्लेसिंग, आशीर्वाद दिया जा रहा है। वहीं अगर हम बोलते हैं मे गॉड कर्स यू, भगवान तुम्हारा बुरा करे, तो हम लोग क्या देख पा रहे हैं, मे का इस्तेमाल प्रेयर, प्रार्थना, ब्लेसिंग, आशीर्वाद और कर्स, श्राप देने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट यूज है हमारा मे का किसी कारण के बारे में, रीज़न के बारे में बताने के लिए। जैसे you are watching this video so you may solve the question. आप इस वीडियो को इसलिए देख रहे हो ताकि आप जो है वह सवालों को हल कर सको। तो किसके सवालों को? मॉडल के सवालों को। तो मॉडल का जो हमारा यूज़ हम पढ़ रहे हैं मे, उसमें से मे का एक यूज़ होता है किसी भी तरीके के काम करने का रीज़न, कारण के बारे में बताना। नेक्स्ट है I called you so I may ask you a favour. तो मैंने तुम्हें फ़ोन किया। अब फ़ोन करने का रीज़न, कारण क्या है? ताकि मैं तुमसे किसी भी तरीके का मदद मांग सकूं। और नेक्स्ट हमारा मे का यूज़ है स्पेक्यूलेट पास्ट एक्शन, मतलब पूर्व में हुई किसी एक्शन के बारे में कल्पना करना। जैसे example, she is late, she may have missed the bus. वह लेट है। अब लेट क्यों है? तो हो सकता है कि वह अपना बस मिस कर गई हो। He has won, he may have worked hard. वह जीत चुका है, उसने ज़रूर कड़ी मेहनत की होगी। तो हम लोगों ने क्या देखा, मे का इस्तेमाल परमिशन मांगने के लिए किया जाता है। जैसे हमारा हो गया मे आई कम इन, तो परमिशन मांगने के लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, may plus subject plus main verb.
plus other words. वही होता है अगर हम किसी तरीके का परमिशन देते हैं, जैसे you may go now, तो इसका स्ट्रक्चर हो जाता है subject plus may plus main verb plus other words. वही दूसरी ओर अगर हम किसी पॉसिबिलिटी, संभावना के बारे में बताते हैं तो उसे हम कैसे लिख सकते हैं, एग्जाम्पल समझते हैं। It may rain today, आज वर्षा हो सकती है। तो इसका स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट, उसके बाद मे, उसके बाद मेन वर्ब और फिर उसके बाद अदर वर्ड्स। उसके बाद हमारा हो गया प्रेयर, प्रार्थना, ब्लेसिंग, आशीर्वाद, कर्स, श्राप। इन तीनों के बारे में बताने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो तीनों का एग्जाम्पल लेते हैं। May you live long, may God bless you और मे गॉड कर्स यू। तो प्रेयर, ब्लेसिंग या कर्स के लिए जो है वह हमारा मे पहले आता है और फिर उसके बाद हमारा सेंटेंस आता है। नेक्स्ट आता है हमारा किसी तरह का रीज़न या पर्पस बताना। जैसे हमने देखा you are watching this video so you may solve the question. तो आप वीडियो देख रहे हो ताकि आप सवाल को सॉल्व कर सको। तो आप वीडियो देख रहे हो तो यह किसी भी तरीके का एक्शन है, लेकिन आप क्यों कर रहे हो, ताकि आप सवाल को सॉल्व कर सको। यह इसका रीज़न है, कारण है। और लास्ट हमारा आता है स्पेकुलेट पास्ट एक्शन, मतलब अतीत में हुई किसी घटना के बारे में कल्पना करना। जैसे हम लोगों ने देखा था she is late, she may have missed the bus, या फिर he has won, he may have worked hard. तो इन दोनों के दोनों सेंटेंस में हम लोग देख पा रहे हैं कि हमारा पहला पार्ट जो है वह किसी तरीके के पास्ट एक्शन को शो कर रहा है और दूसरा पार्ट जो है वह हमारा रीज़न बता रहा है। यहाँ पे अगर हम देखें she may have missed the bus या you may have worked hard, वह ज़रूर अपना बस छूट चुका होगा उसका बस, या फिर उसने ज़रूर मेहनत किया होगा। यह एक पास्ट के एक्शन को शो कर रहा है, तो हम बोल सकते हैं मे का इस्तेमाल जो है वह पास्ट के एक्शन को दिखाने के लिए होता है और उसका स्ट्रक्चर होता है subject plus may plus have plus verb three plus other words. तो यही था हमारा मे का यूजेस। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।